सूरज में नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती है। इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन के समस्थानिक आपस में जुड़कर हीलियम बनाते हैं। इस अभिक्रिया को नाभिकीय संलयन अभिक्रिया कहते हैं और इस अभिक्रिया में बहुत अधिक ऊर्जा निकलती है। सूरज से निकलने वाली यह ऊर्जा धरती तक कैसे पहुंचती है? अंतरिक्ष में निर्वात होता है और निर्वात से यह ऊर्जा यात्रा करते हुए धरती तक पहुंचती है। मतलब इस ऊर्जा के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। यह निर्वात में भी गति करती। निर्वात में गति करने वाली तरंगें विद्युत चुंबकीय तरंगें होती और इन विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में सूरज से निकलने वाली ऊर्जा का संचरण होता है। ऊर्जा विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में अंतरिक्ष की यात्रा करते हुए धरती तक पहुंचती है। ये विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती है? वीडियो को पूरा देखोगे तो 100% समझ में आएगा। एक तरंग को हम इस तरह से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर दो प्रकार की तरंगें होती हैं, विद्युत तरंग और चुंबकीय तरंग, और इसी को कहा जाता है विद्युत चुंबकीय तरंग। दोस्तों, इस ब्रह्मांड को समझने के लिए मानव के द्वारा बनाई गई अब तक की सबसे best theory quantum field theory है। फील्ड का मतलब होता है क्षेत्र। संपूर्ण ब्रह्मांड फील्ड से बना होता है, जैसे विद्युत क्षेत्र इलेक्ट्रिक फील्ड, चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड, गुरुत्वीय क्षेत्र ग्रेविटेशनल फील्ड। इसी तरह इलेक्ट्रॉन का फील्ड होता है। जब किसी फील्ड में वाइब्रेशन होता है, मतलब कंपन होता है, तो कंपन से तरंगें बनती है। दोस्तों, मान लेते हैं यह एक फील्ड है और इस फील्ड में इस तरह से ऊपर और नीचे, ऊपर नीचे, इस तरह से वाइब्रेशन होता है।
और इसी वाइब्रेशन से तरंग उत्पन्न होती है। जब हम पानी में पत्थर डालते हैं तो उस पत्थर के चारों ओर तरंगें उत्पन्न होती हैं। तरंग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है, परंतु पानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं जाता। पानी अपने स्थान पर ऊपर नीचे होता है और पानी के ऊपर नीचे होने से तरंग बनती और ये तरंगें ऊर्जा की तरंगें होती है। इन्हीं तरंगों से हमें पदार्थ का कण गुण दिखाई देता है। मतलब इन तरंगों से कण बनते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, और इन तीनों मूलभूत कणों से परमाणु बनता है, परमाणु से पदार्थ बनता है। अगर देखा जाए तो इस ब्रह्मांड में ऊर्जा और पदार्थ तरंग के रूप में होता है। दोस्तों, पत्थर भी तरंग है, पौधे भी तरंग है, जंतु भी तरंग है, हम स्वयं भी तरंग है। संपूर्ण ब्रह्मांड फील्ड से बना होता है और इन फील्ड में वाइब्रेशन होता है, तरंगे बनती है और इन्हीं तरंगों से संपूर्ण ब्रह्मांड में ऊर्जा और पदार्थ नजर आता है। जब चुंबकीय क्षेत्र में कंपन होते हैं तो चुंबकीय तरंगे बनती है और जब विद्युत क्षेत्र में कंपन होते हैं तो विद्युत तरंगे बनती है। ये दोनों तरंगे हमेशा एक साथ होती है और इसी को कहा जाता है विद्युत चुंबकीय तरंगे। सूरज से आने वाली ऊर्जा का संचरण, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में होता है। मान लेते हैं यह तरंग आगे की ओर जाती है, इसके संचरण की दिशा एक्स दिशा है। एक्स दिशा में तरंग का संचरण होता है, तो जेड दिशा में इस तरंग को हम चुंबकीय तरंग मान लेते हैं। इस चुंबकीय तरंग के लंबवत 90 डिग्री पर वाई दिशा में, वाई दिशा में ऊपर नीचे विद्युत तरंग होती है। दोनों तरंगे एक दूसरे के लंबवत होती है, 90 डिग्री के कोण पर होती है और जिस दिशा में तरंग जाती है उस तरंग के संचरण की दिशा के लंबवत 90 डिग्री पर वाइब्रेशन होते हैं। मतलब दोनों तरंगे तरंग की संचरण की दिशा से लंबवत होती है।
दोस्तों, इस तरंग को हम मान लेते हैं विद्युत तरंग। तो इस विद्युत तरंग के लंबवत ये वाली तरंग चुंबकीय तरंग होती है। दोनों तरंगे एक दूसरे के लंबवत होती है। इन दोनों के बीच का यह कोण 90 डिग्री होता है। इस एक तरंग को हम वाइब्रेशन बोल सकते हैं। ऊपर नीचे ऊपर, इस तरह से तरंग में कंपन वाइब्रेशन होते हैं। और दोनों तरंगे तरंग के संचरण की दिशा से 90 डिग्री का एंगल बनाती है। मतलब इसे हम तरंग के संचरण की दिशा मान लेते हैं। तो यहाँ पर इस तरंग का यह श्रृंग, यह उभार इस संचरण की दिशा से 90 डिग्री के कोण पर होता है। ये दोनों तरंगें एक साथ होती है और इसी को कहा जाता है विद्युत चुंबकीय तरंग। किसी एक विद्युत चुंबकीय तरंग को इस तरह से प्रदर्शित करते हैं। तरंग में उभार होते हैं, गड्ढे होते हैं। इस उभार को श्रृंग कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे क्रेस्ट कहा जाता है। और इस गड्ढे को गर्त कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे ट्रफ कहा जाता है। श्रृंग गर्त, श्रृंग गर्त, इस तरह से तरंग होती है। यहाँ से यहाँ तक इसे हम एक तरंग बोल सकते हैं। ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, तो इस तरह से इसमें वाइब्रेशन होता है। इस श्रृंग की अधिकतम ऊंचाई, इस ऊंचाई को, इस अधिकतम विस्थापन को आयाम कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे एम्पलीट्यूड कहा जाता है। दोस्तों, इस श्रृंग से इस श्रृंग तक की दूरी को लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। इस गर्त से इस गर्त तक की दूरी भी लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। किसी तरंग में दो समीप के, दो पास पास वाले श्रृंगों के बीच की दूरी तरंग लंबाई कहलाती है। इसी को, इसी तरंग लंबाई को तरंग दैर्ध्य कहा जाता है और इसे लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। दो समीप के श्रृंगों के बीच की दूरी या दो समीप के गर्तों के बीच की दूरी समान होती है।
यहाँ से यहाँ तक, इस बिंदु से इस बिंदु तक, इस सिंगल पार्ट को भी हम एक तरंग लंबाई मानते हैं। मतलब इस बिंदु से इस बिंदु तक एक तरंग बनती और उसके बाद यहाँ से यह तरंग रिपीट होती, उसके बाद रिपीट होती। तो इस बिंदु से इस बिंदु तक की दूरी भी लैम्डा होती और इसी दूरी को तरंग दैर्ध्य कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे वेव लेंथ कहा जाता है। अब हम समझने वाले हैं कि तरंग आवृत्ति क्या होती है। तरंग आवृत्ति को न्यू से प्रदर्शित करते हैं, यह इसका प्रतीक चिन्ह है। इस बिंदु से इस बिंदु तक एक तरंग होती है और इसकी लंबाई लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं और इस बिंदु के बाद यह तरंग रिपीट होती है। तो इन दोनों की लंबाई मतलब इन दोनों का तरंग दैर्ध्य लैम्डा होगा। अब मान लेते हैं यहाँ पर एक बिंदु है और इस बिंदु से ये दोनों तरंगे एक सेकंड में गुजर जाती है। किसी बिंदु से एक सेकंड में पास होने वाली तरंगों की संख्या को तरंग आवृत्ति कहा जाता है। इस बिंदु से एक सेकंड में दो तरंगें गुजर जाती तो तरंग आवृत्ति दो होती, मतलब दो तरंगे प्रति सेकंड। जब हम किसी एक तरंग को देखते हैं तो इसमें अप होता है, डाउन होता है, एक अप और एक डाउन, इसका मतलब यह एक कंपन होता है। तो एक तरंग को हम एक कंपन मान सकते हैं और एक सेकंड में इस बिंदु से दो कंपन पास हो जाते हैं। तो दो तरंगे प्रति सेकंड को हम दो कंपन प्रति सेकंड बोल सकते हैं। एक कंपन को हम चक्कर भी बोलते हैं, एक साइकिल, दूसरा साइकिल, तो इसे हम दो चक्कर प्रति सेकंड भी बोल सकते हैं। अंग्रेजी में इसे टू साइकिल पर सेकंड बोला जाता है। और इसी साइकिल पर सेकंड को वैज्ञानिक हर्ट्ज के नाम पर हर्ट्ज बोला जाता है। मतलब आवृत्ति होगी दो हर्ट्ज। हर्ट्ज को एच जेड से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर तरंगों की संख्या, एक तरंग, दूसरी तरंग, तीसरी तरंग, चौथी तरंग, और ये चारों तरंगे एक सेकंड में इस बिंदु से पास हो जाती। चार तरंगे प्रति सेकंड, तो यहाँ पर आवृत्ति कितनी होगी? चार हर्ट्ज। दोस्तों, हमारे घरों में अल्टरनेटिंग करंट का उपयोग होता है, जिसे हिंदी में प्रत्यावर्ती धारा कहा जाता है।
यह तरंग होती है और इस तरंग की आवृत्ति 50 हर्ट्ज होती है। मतलब ऐसी करंट में एक सेकंड में 50 तरंगे पास होती। जब किसी चालक तार में प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित होती तो उस तार के किसी बिंदु पर एक सेकंड में 50 तरंगे गुजर जाती। किसी एक तरंग में प्रत्यावर्ती धारा का मान एक बार बढ़ता है और एक बार कम होता है। मतलब प्रत्यावर्ती धारा का मान एक सेकंड में 50 बार बढ़ता है और 50 बार कम हो जाता है। जब यह धारा बल्ब में प्रवाहित होती है तो बल्ब एक सेकंड में 50 बार अपनी रोशनी को बढ़ाता है और 50 बार अपनी रोशनी को कम कर देता है। परंतु दोस्तों, हमें बल्ब जलता हुआ दिखाई देता है, टिमटिमाता हुआ दिखाई नहीं देता है, क्योंकि हमारी आंखें एक सेकंड में होने वाले परिवर्तनों को नहीं पकड़ पाती, तो हमें बल्ब जलता हुआ प्रतीत होता है। वास्तव में बल्ब टिमटिमाता है। तो तरंग आवृत्ति क्या होती है? एक सेकंड में किसी बिंदु से गुजरने वाली तरंगों की संख्या को तरंग आवृत्ति कहा जाता है और इसका मात्रक हर्ट्ज होता है। अब हम बात करते हैं तरंग के वेग की। दोस्तों, वेग क्या होता है? वेग या चाल क्या होती है? ऊपर हम दूरी लिखते हैं और नीचे हम समय का भाग देते हैं। जब यहाँ पर हम दूरी लिखते हैं तो दूरी अदिश राशि होती है, तो इसे हम चाल बोलते हैं, और दूरी के स्थान पर हम विस्थापन लिखते हैं। विस्थापन सदिश राशि होती है तो इसे हम वेग बोलते हैं। दूरी की कोई निश्चित दिशा नहीं होती है, जबकि विस्थापन एक निश्चित दिशा में होने वाली दूरी होती है। दोनों दूरी होती है, इसकी दिशा निश्चित होती है और इसकी कोई दिशा नहीं होती। तो दूरी बटा समय चाल होता है और विस्थापन बटा समय वेग होता है। अब हम यहाँ पर आते हैं। इस बिंदु से एक सेकंड में दो तरंगे गुजरती। इस एक तरंग की लंबाई लेमडा और इसी तरह दूसरी तरंग की लंबाई लेमडा। तो जब एक सेकंड में ये दोनों तरंगे इस बिंदु से गुजर जाती तो ये तरंगे कितनी दूरी तय करती? ये तरंगे इस बिंदु से एक सेकंड में गुजरने पर यहाँ से यहाँ तक की दूरी तय करती, मतलब लेमडा लेमडा टू लेमडा दूरी तय करती।
मतलब एक तरंग की लंबाई लेमडा है और दो तरंगे एक सेकंड में इस बिंदु से गुजरती है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी तय करती है। जब ये दोनों तरंगे एक सेकंड में इस बिंदु को पास हो जाती तो टू लेमडा दूरी तय करती। एक सेकंड में इस बिंदु से गुजरने वाली तरंगों की संख्या दो है, तो इस दो को हम बोल सकते हैं आवृत्ति। यहाँ पर दो आवृत्ति, आवृत्ति को न्यू से प्रदर्शित करते हैं और इस लेमडा को लिख देते हैं। तो किसी बिंदु से एक सेकंड में गुजरने वाली तरंगों की दूरी न्यू लैम्डा होती है। तो अब हम तरंग का वेग ज्ञात करते हैं या चाल निकालते हैं। दूरी न्यू लैम्डा और समय एक सेकंड। दूरी यहाँ पर मीटर में होती है और समय यहाँ पर सेकंड में होता है। तो हमें वेग कितना प्राप्त होगा? वेग बराबर न्यू लैम्डा मीटर प्रति सेकंड। दोस्तों, सभी तरंगों का वेग प्रकाश के वेग के समतुल्य होता है, मतलब सभी तरंगों का वेग प्रकाश के वेग के लगभग बराबर होता है। तो हम इस वेग को प्रकाश का वेग मान लेते हैं और इस वेग को सी से प्रदर्शित करते हैं, प्रकाश के वेग को सी से प्रदर्शित करते हैं। तो c equal to nu lambda होता है। इस सूत्र में तीन राशियां होती है। सी का मान हमें पता होता है, प्रकाश का वेग कितना होता है, तीन इंटू दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। इन दोनों में से कोई एक राशि प्रश्न में दी जाती है। जब तरंग लंबाई दी जाती है तो आवृत्ति को पूछा जाता है, और जब आवृत्ति दी जाती है तो तरंग की लंबाई को पूछा जाता है। सी का मान आपको याद रखना होता है। मान लो किसी प्रश्न में लेमडा दिया गया है तीन हजार एंगस्ट्रॉम, किसी तरंग की लंबाई को तीन हजार एंगस्ट्रॉम दिया गया है। प्रकाश का वेग मीटर प्रति सेकंड में हम लेते हैं, तो यहाँ पर लेमडा एंगस्ट्रॉम में ना होकर मीटर में होना चाहिए। एक एंगस्ट्रॉम का मतलब होता है दस की घात माइनस दस मीटर, तो तीन हजार एंगस्ट्रॉम का मतलब होगा तीन हजार इंटू दस की घात माइनस दस मीटर। हमें ज्ञात करना है आवृत्ति को, तो यहाँ से हम लेमडा को हटा देते हैं, तो लेमडा सी के नीचे चला जाता है, सी अपॉन लेमडा। सी का मान हमें पता है तीन इंटू दस की घात आठ और लेमडा का मान तीन हजार इंटू दस की घात माइनस दस मीटर, और इसे हल करने पर हमें प्राप्त होता है वन इंटू दस की घात पंद्रह हर्ट्ज आवृत्ति।
गणित है, आपको हल करना आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम समझने का प्रयास करते हैं कि तरंग संख्या क्या होती है। तरंग संख्या को न्यू बार से प्रदर्शित करते हैं। यह न्यू का प्रतीक है और इसके ऊपर हम बार बना देते हैं, एक डंडा बना देते हैं। दोस्तों, तरंग आवृत्ति में हम एक सेकंड की बात करते हैं और एक सेकंड को हम इकाई समय बोलते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे इकाई दूरी की, और इकाई दूरी का मतलब आप मीटर में लेते हो तो एक मीटर, और आप सेमी में लेते हो मतलब सेंटीमीटर में लेते हो तो एक सेंटीमीटर। जब किसी राशि का मान एक होता है तो उसे हम इकाई बोलते हैं। यहाँ पर दूरी एक मीटर या एक सेमी होती है तो इसे हम इकाई दूरी बोलते हैं। मान लेते हैं इस बिंदु से इस बिंदु तक की दूरी एक मीटर है। यहाँ पर इस बिंदु से इस बिंदु तक की दूरी छः मीटर मान लेते हैं। यहाँ पर एक मीटर दूरी के अंदर वन टू दो तरंगे बनती, मतलब दो तरंगे उत्पन्न होती। इकाई दूरी में उत्पन्न तरंगों की संख्या तरंग संख्या कहलाती है। तो यहाँ पर तरंग संख्या कितनी होती है? दो तरंगे। इस एक तरंग की लंबाई लैम्डा, दूसरी तरंग की लंबाई लैम्डा। यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक मीटर है तो लैम्डा का मान कितना होगा? एक बटा दो मीटर, एक बटा दो मीटर। मतलब जब हम एक बटा दो, एक बटा दो को जोड़ते हैं तो हमें एक मीटर प्राप्त होता है, और यहाँ पर एक बटा दो मीटर मतलब एक तरंग की लंबाई होती है, lambda plus lambda equal to one metre. इसे हम लिख सकते हैं two lambda equal to one metre. एक मीटर इकाई दूरी होती है और इस इकाई दूरी में तरंगों की संख्या दो है, तो यहाँ पर दो क्या है? तरंग संख्या। तो इस दो को हम न्यू बार से प्रदर्शित करते हैं और यहाँ से हम लेमडा को हटा देते हैं। तो जब यहाँ से हम लेमडा को हटाते हैं तो लेमडा ए के नीचे चला जाता है, तो हमें प्राप्त होता है तरंग संख्या का सूत्र न्यू बार बराबर वन अपॉन लेमडा। इस सूत्र में दो राशियां होती हैं, उनमें से किसी एक राशि का मान दिया जाता है और दूसरी अज्ञात राशि के बारे में पूछा जाता है। जब तरंग संख्या दी जाती है तो हम लेमडा ज्ञात कर सकते हैं और जब लेमडा दिया जाता है तो तरंग संख्या को निकाल सकते हैं। दोनों एक दूसरे के उल्टे होते हैं। चलिए फिर से समझते हैं। यहाँ से यहाँ तक की दूरी छः मीटर है और इसमें तरंगों की संख्या है वन टू थ्री। छः मीटर दूरी में तरंगों की संख्या है तीन।
तो एक मीटर दूरी में तरंगों की संख्या कितनी होगी? Three upon six equal to one by two तरंगे। तो इसे हम बोलेंगे तरंग संख्या। इस बात को याद रखो, एक मीटर दूरी या एक सेमी दूरी, इकाई दूरी, और इकाई दूरी में जितनी तरंगें उत्पन्न होती उसी संख्या को तरंग संख्या कहा जाता है। यहाँ पर एक तरंग की लंबाई लैम्डा है, दूसरी तरंग की लंबाई लैम्डा, इसी तरह तीसरी तरंग की लंबाई लैम्डा। तो यहाँ पर एक तरंग की लंबाई होगी दो metre, two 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 six metre. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि three lambda equal to lambda एक तरंग की लंबाई होती है और यहाँ पर तीन तरंगे, तो तीन तरंग तीन तरंगों की लंबाई three lambda equal to six metre होती है। सिक्स मीटर दूरी में तीन तरंगे, तो जब हम इसे एक मीटर दूरी मान लेते हैं, मतलब एक मीटर दूरी में तरंगों की संख्या ज्ञात करते हैं, तो यहाँ से हम छः को हटा देते हैं, नीचे चला जाता है, तो हमें प्राप्त होता है वन बाई टू लेमडा एक मीटर दूरी में। एक मीटर दूरी में एक बटा दो तरंगे होती। आप चाहे तो ऐसे पता लगा सकते हो, ऐसे लगा सकते हो। कुल मिलाकर इकाई दूरी में तरंगों की संख्या, उत्पन्न तरंगों की संख्या को हम बोलते हैं तरंग संख्या।